नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel RRB math की 94 में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे RRB NTPC CBT one revise result के बारे में। दोस्तों क्या रिवाइज रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा दोस्तों, उसी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि एनटीपीसी रिजल्ट अपडेट बहुत जल्द फैसला ले सकती है मोदी सरकार। रेलवे बोर्ड दे सकता है सीबीटी वन में बीस परसेंट रिजल्ट। यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखा गया है कि 20 परसेंट दे सकता है रिजल्ट। अब देखिए आगे क्या है, आगे दिया रेलवे भर्ती बोर्ड ने नई क्षेत्रीय आधिकारिक वेबसाइटों पर एनटीपीसी के सीबीटी वन का रिजल्ट घोषित कर दिया है, लेकिन इस परिणाम को लेकर रेलवे अभ्यर्थियों में नाराजगी देखी जा रही है। सोशल मीडिया और अन्य माध्यमों की मदद से छात्र अपनी नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं। बीते दिन ही देश भर के छात्रों और शिक्षकों ने लगभग आठ मिलियन ट्वीट कर रेलवे बोर्ड द्वारा जारी रिजल्ट का विरोध किया। छात्रों के विरोध का नतीजा ये रहा कि मोदी सरकार अब परिणाम में संशोधन की तैयारी कर रही है। आगे दिया सूत्रों की ओर से मिली जानकारी के अनुसार केंद्र सरकार रिजल्ट में संशोधन पर विचार कर रही है। सोर्स का कहना है कि देश के अलग अलग हिस्सों में हो रहे विरोध प्रदर्शन का असर देखने को मिला। सरकार के बड़े अधिकारी इस पर विचार कर रहे हैं। आपको बता दें कि हाल ही में RRB NTPC graduate post graduate C E N zero one oblique दो हज़ार उन्नीस पदों के लिए आयोजित स्टेज वन परिणाम जारी किया था, जिससे छात्र असंतुष्ट थे। रिजल्ट का विरोध कर रहे रेलवे अभ्यर्थियों का कहना है कि सीबीटी वन के रिजल्ट में कई त्रुटियां हैं। एक तो सरकार ने विज्ञापन के मुताबिक परिणाम नहीं जारी किया और दूसरी बात यह है कि छात्र का चयन कई क्षेत्रीय बोर्ड में किया गया है। स्कोर कार्ड और कट ऑफ तैयार करने में गड़बड़ी की गई है। आपको बता दें कि पैंतीस हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्ती के लिए रेलवे ने 2019 में एनटीपीसी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया था। एनटीपीसी के पदों पर बहाली के लिए रेलवे बोर्ड द्वारा 14 जनवरी को परिणाम की घोषणा की गई, लेकिन उम्मीदवारों ने रिजल्ट में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए सोशल मीडिया पर अभियान चलाया। इसका असर ये रहा कि अगले ही दिन रेल मंत्रालय ने इसे लेकर निम्न बिंदुओं से स्पष्टीकरण दिया, लेकिन छात्र इसे मानने को तैयार नहीं है। रेल मंत्रालय का कहना है कि नोटिफिकेशन के पैराग्राफ तेरह के अनुसार ही रिक्त पदों संख्या से कुल बीस गुना उम्मीदवारों का चयन किया गया है। जारी रिजल्ट में सात लाख रोल नंबर चयनित है, जो कि पैंतीस हजार पदों का बीस गुना है। रेल मंत्रालय का कहना है कि यह भी नहीं कहा गया था कि सीबीटी टू के लिए सात लाख उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा। एक ही उम्मीदवार को पात्रता के आधार पर कई लेवल के लिए चयनित किया जा सकता है। कट ऑफ को लेकर रेल मंत्रालय ने कहा कि रिजल्ट नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया के आधार पर तैयार किया गया है। कट ऑफ कुल वैकेंसी पर निर्णय करता है। चूँकि टेन प्लस टू के लिए लगभग दस हज़ार पाँच सौ पद थे, जिनके लिए पैंतीस हज़ार उम्मीदवार पात्र हैं, इसलिए कट ऑफ अधिक रहा। चयन प्रक्रिया पूरी होने के बाद अंत में लगभग पैंतीस हज़ार उम्मीदवारों का ही चयन किया जाएगा और एक पद पर केवल एक उम्मीदवार को ही नियुक्त की जाएगी और कोई पद खाली भी नहीं रहेगा। रेलवे के अभ्यर्थी मंत्रालय की तमाम दलीलों को मानने को तैयार नहीं है। इनका कहना है कि सरकार ने railway recruitment board non technical popular category के विज्ञापन के तहत बीस फीसदी रिजल्ट देने की बात की थी। स्टूडेंट के हंगामे और यूपी समेत देश के पाँच राज्यों में होने वाले चुनाव को देखते हुए यह कयास लगाया जा रहा है कि मोदी सरकार रिजल्ट में संशोधन कर सकती है और इसे लेकर तरह तरह की चर्चाएँ हो रही है। आपको बता दें कि 28 दिसंबर 2020 से 31 जुलाई 2021 तक कुल सात चरणों में आयोजित की गई थी। यह 2019 की विज्ञापित है, जिसके जरिए पैंतीस हज़ार से ज़्यादा पदों को भरा जाना है। अभी तक केवल सीबीटी वन परीक्षा का आयोजन किया गया है। इसके सफलतापूर्वक उत्तीर्ण हुए उम्मीदवार चौदह फरवरी 2022 से चरण टू यानी RRB NTPC CBT में भाग ले सकेंगे। सीबीटी टू परीक्षा 18 फरवरी 2022 को खत्म।